हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम विशाल है and welcome to my channel crypto with Vishal. तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या है हमारे मार्केट का हाल। तो मार्केट का हाल जो है फ्रेंड्स वो फिलहाल कुछ ऐसा है जिसको देख के मुझे एक्चुअली गाना याद आ रहा है कि ये लाल रंग कब हमें छोड़ेगा। लाल रंग यहाँ पे ऐसा हो गया है कि जो छोड़ने का हमें नाम ले ही नहीं रहा है। जहां देखो आप इस समय डाउनफॉल ही डाउनफॉल है, और सबसे बड़ा डाउनफॉल जब आपके बिटकॉइन में है तो फिर तो आप कुछ कर ही नहीं सकते। 24 घंटे की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली 9% का यहाँ पे बिटकॉइन में डाउन आ रहा है। एक बार रीलोड कर लेते हैं इसको। ओवरऑल मार्केट है 6.52% का, और अगर मैं इसको थोड़ा सा बढ़ा करके वन वीक कर दूं तो ये ऐसा खतरनाक डाउन है जो देख के डर लगने लगता है। अट्ठाईस two eight point six two percent का डाउन चल रहा है यहाँ पे, और सेम ऐसा ही इथेरियम पे भी चल रहा है। तो अब आप समझ सकते हैं कि मार्केट किस तरफ ट्रेंड कर रहा है। तो अब आपके जो क्वाइंस हैं अगर वो भी डाउन साइड में चल रहे हैं तो टेंशन की बात नहीं है। जब सारे के सारे जो क्वाइंस हैं उनके जो पापा हैं वो जब डाउन साइड में जा रहे हैं तो आपका कॉइन कोई अनोखा है नहीं, अनटिल अनलेस आपने कोई ऐसा कॉइन बाय करा है जो एक्चुअल में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव में गया है। अदरवाइज सारे के सारे कॉइन का यही हाल है इस समय, वो डाउन साइड पे जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स हो क्या रहा है पहले तो एक बार इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो जो लोग क्रिप्टो में नए हैं, एक तो मैं उनको यहाँ पे समझाना चाहता हूँ कि एक साइकिल है जो अक्सर चलती रहती है जब भी कोई न्यूज़ आती है। तो, तो पहले तो एलन मस्क थे, वो अपने ट्वीट करते रहे, जहां से जो इंडस्ट्री है थोड़ी सी डाउन आई। उसके बाद कल रात को एक ऐसी न्यूज़ आई जिसकी वजह से अगर आप बिटकॉइन का, मैं एक बार ग्राफ खोलता हूं यहाँ पे, तो बिटकॉइन का अगर आप यहाँ पे ग्राफ खोलेंगे वन वीक का, तो कल के टाइम पे अगर हम रात की बात करें तो ये जो डाउन आया है ना सडनली, ये कल रात को एक न्यूज की वजह से यहाँ पे आया है। ये वाला आप जो देख रहे हैं ये इधर जैसे ही मार्केट खुला और ये डाउन जो है आपका यहाँ पे खतरनाक तरीके से बढ़ता जा रहा है। हुआ क्या यहाँ पे कि न्यूज आई है, और वो न्यूज ये है कि चाइना ने, एक्चुअली मैं आपको पहले ये न्यूज़ के टाइटल पे जा, बाद में जाता हूं, पहले ये दिखाता हूं कि न्यूज़ क्या सर्कुलेट हो रही है। न्यूज़ सर्कुलेट ये हो रही है कि चाइना ने क्रिप्टो पे बैन लगा दिया है। अब प्रॉब्लम क्या हुई कि जब ये न्यूज़ आई तो मैंने सोचा था कि यार एटलीस्ट चाइना में लोग तो थोड़े से होशियार होंगे, इंडिया में तो पैनिक कर जाते हैं, पहले हमें कोरोना दे दिया और उसके बाद अब ये नई बीमारी भेज दी यहाँ पे। तो हुआ क्या फ्रेंड्स, चाइना में जैसे कि आप लोगों को पता है कि इंडिया के अंदर भी ऐसा ही है कि जो आरबीआई है उसने बोला है कि भाई क्रिप्टो में अगर आप इन्वेस्ट करते हो आप अपने रिस्क से करते हो। जो फाइनेंशियल हमारे बैंक्स हैं इनको भी उन्होंने बोल दिया कि भाई आपको जो करना है करो, बंद करना है बंद करो, खोलना है खोलो, आप पे डिपेंड करता है।
इसी तरीके से इनकी जो है तीन बॉडी हैं। इंडिया में फ्रेंड्स जब ये न्यूज़ आती है कि क्रिप्टो को बैन करना है या ये करना है वो करना है, एक्चुअल में किसी का नाम नहीं आता है, क्योंकि ऑफिशियली कोई अपना नाम नहीं दे सकता। पर यहाँ पे तीन जो सबसे बड़ी इनकी बॉडीज हैं उनके यहाँ पे नाम आए हैं। अब है ऐसा कि ये न्यूज़ एक्चुअली अगर आप पढ़ेंगे, मैं आपको समराइज कर दे रहा हूँ ये न्यूज़ को, तो ये न्यूज़ बेसिकली ये बोल रही है कि अगर कोई भी वहां पे इंडस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से कोई इसको ट्रेड करना चाहता है तो उसके लिए बैन है। नॉर्मल आदमी के लिए, नॉर्मल इंसान के लिए कोई क्रिप्टो में बैन नहीं है। और ये न्यूज़ आज की नहीं है। जैसे इंडिया के अंदर आरबीआई आप लोगों को बार-बार बताता रहता है कि भाई क्रिप्टो में बैन मत करो, क्रिप्टो में इन्वेस्ट मत करो, मत करो, मत करो, उसी तरीके से ये न्यूज़ है। पर हुआ क्या कि ये न्यूज़ के बाद अगेन जो मैं आप लोगों को बोलता आया हूं और वो है खतरनाक चीज, पैनिक अटैक। वो पैनिक अटैक आया और जैसे ही पैनिक अटैक आया लोगों ने जो वहां पे अपने कॉइन्स थे वो सर्कुलेट करने शुरू कर। अब जैसे ही कॉइन बढ़ेंगे प्राइस होगा कम, वही यहां पे हुआ है। जैसे ही कॉइन मार्केट में आने स्टार्ट हुए तो जो प्राइस है इसका वो नीचे गया, और अगर आप देखें सबका प्राइस नीचे जा रहा है अगर आप एक दो को छोड़ दे तो। अगर हम गेनर में यहां पे जाएं अभी 24 घंटे में, तो ये हमारे गेनर है, और अगर आप देखें तो कोई बहुत बड़ा यहाँ पे डिफरेंस आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। 19% का खाली डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है। पॉलीगन, ये मैं आपको कल भी बता रहा था कि भाई इसमें है पोटेंशियल है, मैटिक में आगे जा सकता है, पर ऑल टाइम हाई के अप्रॉक्सीमेट चल रहा है तो इन्वेस्टमेंट आपको देखना पड़ेगा। तो हुआ क्या कि कॉइन आ गए और उस वजह से हो गया प्राइस डाउन सबका। तो लूजर्स की अगर बात करें तो फिर से shiba inu जो है वो लिस्ट में आ गया है, कल ये हटा था, पर अगेन ये सारी की सारी जो कहानी है वो बिटकॉइन की वजह से है, क्योंकि बिटकॉइन जो है नीचे जा रहा है। एक चीज और बोलना चाहूंगा फ्रेंड्स, आज मैं दोपहर में एक वीडियो प्लान कर रहा हूं shiba inu के बारे में, क्योंकि मार्केट में बड़ी खतरनाक खतरनाक न्यूज आ रही है कि बिटकॉइन एक रुपए जाने वाला है, पांच रुपए जाने वाला है, दस रुपए जाने वाला है। तो मुझे लगा कि एक आपको सच्चाई बताऊं यहाँ पे क्या है, क्या एक रुपए जाने की चांस है? मेरे से अगर आप पूछेंगे तो एक छोड़ दीजिए, वो दस पैसे भी चला गया तो बहुत बड़ी बात होगी। तो एक डिटेल वीडियो में दो बजे के अराउंड आएगा वो मेरे चैनल पे, तो अगर आपने shiba inu में इन्वेस्ट करा है तो एक बार वो वीडियो को जरूर देखिएगा। एटलीस्ट आपके दिमाग में पिक्चर क्लियर होगी कि ये जो आपको पूरी चारों तरफ ये जो यूट्यूब में और वेबसाइट्स में दिखाया जा रहा है कि प्राइस इतना जाने वाला है, एक रुपये चला जाएगा, दस रुपये चला जाएगा, कितने परसेंट चांस है उसके। दो बजे के अराउंड वीडियो आएगा तो उसे आप मिस मत करिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम बात करें जितने भी कॉइन्स हैं हमारे सारे के सारे डंप में चल रहे हैं, डाउन में जा रहे हैं। dogecoin की भी बात करें जो अभी तक उस लेवल को टच नहीं कर रहा था, सडनली ये भी आ गया। doge को भी एक बार हम ओपन कर लेते हैं।
तो यहाँ पे भी फ्रेंड्स अगर मैं वन वीक का इसका देखूं तो ये स्टार्टिंग में एक बार जरूर गया था 32 पे, पर अभी जो डाउन इसका चल रहा है वो अराउंड 33.50 पे फिर से आ गया हुआ है। तो अभी पता नहीं है कि ये कहाँ पे जाएगा। इवन ये न्यूज़ देखते देखते 32.28 हो गया, और अगर ये वाला हम देखें इसका तो ये अराउंड 26 अच्छा ये तो काफ़ी डाउन था वैसे, पर ओवरऑल अगर आप देखें तो dogecoin एक ऐसा कॉइन था जो अभी तक बढ़ता जा रहा था, क्योंकि dogecoin को बिटकॉइन से कोई बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है, बाकी करेंसी को पड़ता है। लेकिन हुआ क्या, वो न्यूज़ के बाद चाइना की जो dogecoin भी होंगे वो भी लोगों ने पैनिक में आके सेल करने स्टार्ट कर दिए, जिस वजह से इसका जो प्राइस है वो सीधा एकदम से नीचे की तरफ जाता हुआ दिख रहा है। अगेन कल भी मैंने एक वीडियो में आप लोगों को बताया था कि dogecoin की बड़ी न्यूज़ आने वाली है, तो जब भी वो बड़ी न्यूज़ आएगी तो ये जो है ऑटोमेटिकली यहाँ से बढ़ेगा। लेकिन अब यहाँ पे गेम ये है कि हो सकता है वो जो न्यूज़ थी वो होल्ड कर दी जाए, क्योंकि उस न्यूज़ को तब लाया जाएगा जब dogecoin ऑलरेडी थोड़ा सा बेटर परफॉर्म कर रहा होगा, जिससे उसके पंप में जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। ये टाइम पे जब पूरे का पूरा मार्केट ऑलरेडी डाउन हो गया हुआ है, पहले बिटकॉइन ऑब्वियस सी बात है एलन मस्क ने बोला था कि भाई हम मना कर दें टेस्ला में इन्वेस्टमेंट के लिए, वो टाइम पे डाउन हुआ था, और अब ये चाइना की न्यूज़ के बाद सडनली एकदम से डाउन हो गया हुआ ये। अभी भी थोड़ा सा अगर आप बिटकॉइन में बात करेंगे तो यहाँ पे एक बार रीलोड कर लेते हैं, तो बिटकॉइन में अगर आप मेरे से पूछेंगे तो मैं बोलूंगा अभी भी थोड़ा सा है, पर ये जो नंबर है, ये जो नंबर है आपका 29 वाला, अगर ये नंबर आपका यहां से 24 के अराउंड, 24 25 के अराउंड पहुंच जाता है तो वो एक पैनिक सिचुएशन आ जाएगी बिटकॉइन में, क्योंकि उसके बाद जो अगला पॉइंट है इसका सीधा वो 20 का है। तो यहाँ पे अराउंड 9 लाख का इसको अप्रोक्सीमेटली नीचे जाएगा, और ये जाता है तो बहुत क्रिटिकल हो सकता है। वो क्या होगा वो तो आपको फ्यूचर ही बताएगा। बाकी जो हमारे हॉट फेवरेट कॉइन्स हैं यहाँ पे, अगर मैं उनके बारे में देखना चाहूँ, सबसे पहले wink के बारे में देख लेते हैं। wink के बारे में तो मुझे खोलते हुए भी डर लग रहा है इस समय। देखिए मैंने बोला था आपको डर लग रहा है, अगर वन वीक में चलें इसका तो ये वन वीक के सबसे लोएस्ट पॉइंट से हल्का सा ऊपर अभी आया है। वन मंथ की बात करें तो अगेन ये वन मंथ में भी जो सबसे नीचे इसका गया था ये अप्रोक्सीमेटली वहीं चल रहा है। वन ईयर की तो मैं खैर बात करके कोई फायदा नहीं है। तो अगर आप wink की बात करेंगे तो अगेन हमारी बात हुई थी कि ये ऊपर पंप होने वाला है, पर सडनली फिर से ये जो मार्केट में बिटकॉइन को लेके पैनिक अटैक आया है इसकी वजह से wink भी जो है हमारा नीचे चला गया हुआ है। एक बार हम tron को भी देख लेते हैं, यहाँ पे tron का क्या पोजीशन है अभी। तो TRX कहाँ है हमारा, TRX, अरे TRX की भी कहाँ पहुंचा TRX, अच्छा TRX 8 रुपए पे आ गया। तो आप देख सकते हो कि <laughs> चारों तरफ पैनिक सिचुएशन ही है। और अगर एक वीक की मैं बात करूं तो 21% डाउन पे चल रहा है, तो डेफिनेटली नीचे है ये। इवन अगर अब तो आप एक घंटे के चार्ट में भी देखेंगे तो भी आपको कॉइन्स नीचे जाते हुए देखेंगे। तो फ्रेंड्स अब आपको देखिए दो तरीके के लोग होते हैं। अभी कई लोगों से मेरी बात हुई है जो ये डाउन डाउनफॉल को देख के बहुत खुश हैं। क्यों? क्योंकि उनका बोलना है कि यार यही तो इन्वेस्टमेंट का टाइम है, आज इन्वेस्ट करेंगे तभी तो फायदा होगा। अब एक ऐसे लोग हैं जिन्होंने पीक पे चीजों में इन्वेस्ट किया था। इन्वेस्टमेंट फ्रेंड्स एक ऐसी चीज है जो ऐसे नहीं होती है, ओवर ऑफ नाइट नहीं होती है। जब आप, मैंने आपको पहले भी एग्जाम्पल दिया है कि आप अपनी लाइफ में 18-20 साल स्कूल में निकालते हैं, कॉलेज स्कूल में निकालते हैं, कॉलेज तो उसके बाद जाएंगे आप, तो टोटल अगर देखूं मैं तो करीब 22 साल आप स्कूल और कॉलेज में निकालते हैं, फिर आपको नौकरी मिलती है। यहाँ आपकी एक्सपेक्टेशन ये है कि यार दिन रात भर में मेरी ज़िंदगी बदल जाए। बहुत सारे लोग हैं जो महीने के बीस हज़ार पच्चीस हज़ार रुपये कमाते हैं और एक्सपेक्टेशन ये है कि Crypto में आने के बाद मुझे एक दिन में बीस हज़ार का फ़ायदा हो जाए। तो भाई अब आप खुद समझ सकते हैं मेरी बात से मैं क्या समझाना चाह रहा हूं कि ऐसा होता नहीं है। साइकिल है और एक प्रोसेस है, बढ़ेगा घटेगा बढ़ेगा घटेगा। सही पॉइंट पे एंट्री ली है तो फायदा होगा और सही पॉइंट पे नहीं ली है तो आपको लॉस होगा। अब होता क्या है कि हम लोग उस टाइम पे चीजों को बाय करते हैं जब वो जो कॉइन है वो ऑल ऑल टाइम हाई पे चल रहा होता है, जिस वजह से हमें नुकसान होता है। मैंने फ्रेंड्स कुछ टाइम पहले वीडियोस भी बनाए हैं, दो वीडियोस आप जरूर देखिएगा अगर आप Crypto में हैं। एक मैंने ये बनाया था Crypto मार्केट का एनालिसिस की जानिए क्या है Crypto का सच, और एक और मैंने वीडियो बनाया था कि इंडिया में जो लोग हैं जो Crypto में इन्वेस्ट करते हैं उन्हें नुकसान क्यों होता है। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे भी ये लिंक दे दूंगा, ये वीडियो को जरूर देखिएगा, आपको एक्चुअल में समझ में आएगा कि जो सच्चाई है वो क्या है। सो फ्रेंड्स मार्केट की अगर बात करें तो सारी की सारी चीजें डाउनफॉल पे चल रही है। मैं आप लोगों को ये भी बोलूंगा कि एक अच्छा टाइम है इन्वेस्ट करने का, पर थोड़ा सा और वेट कर लीजिए एक बार, एटलीस्ट आज शाम तक का एक बार आप ट्रेंड देख लीजिए कि बिटकॉइन किधर जा रहा है। अगर बिटकॉइन जो है डाउनफॉल में जा रहा है तो इन्वेस्ट करके अभी फायदा नहीं है, थोड़ा सा उसको स्टेबल होने दीजिए, उसके बाद करिए। लास्ट टाइम भी फ्रेंड्स मैंने यही बोला था आपको कि इन्वेस्टमेंट पे थोड़ा सा रुकिए, एक बार बिटकॉइन को देखिए वो कहाँ मूव कर रहा है, क्योंकि डेली डेली बिटकॉइन की जो मूवमेंट है बहुत ज्यादा चेंज हो रही है, और बिटकॉइन की अगर मूवमेंट चेंज होगी तो सारे के सारे कॉइन्स जो है उनकी जो पोजीशन है, जो मूवमेंट है वो चेंज होगी। तो मार्केट के बारे में थोड़ा सा रुकिए, अभी पैनिक अटैक से बचिए। अगर कोई कॉइन लिए हुए हैं उसे सेल आउट मत करिए अभी के लिए, थोड़ा सा वेट करिए, उसके बाद हम लोग देखते हैं क्या होता है। नेक्स्ट अपडेट फ्रेंड्स जैसी मेरे पास कोई आएगा मैं आप लोगों को बताऊंगा। दो बजे shiba inu का बहुत बड़ा एक वीडियो आने वाला है जहां पे आपको पता चलेगी कि क्या एक्चुअल में सच्चाई है और क्या होने वाला है इस ईयर एंड तक और आगे के में क्या फ्यूचर है उसका। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो मार्केट के बारे में। I hope जो भी क्लियर पिक्चर है वो आपको यहाँ पे समझ में आई होगी। वीडियो फ्रेंड्स अगर पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल अगर आपने हमारा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.